नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल youtube चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक आवश्यक सूचना, हमारे youtube चैनल पे गिव अवे चल रहा है जिसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। लास्ट में एक सवाल आएगा जिसका जवाब देकर आप बन सकते हैं surprise gift winner. Surprise gift आपको मिलेगा हर सोमवार को, क्योंकि हमारे चैनल पे वीकली गिव अवे चलता है। दोस्तों कैसे हो, आज हम बात करेंगे टोटल तीन वैकेंसीज की, जिसमें से दो के बारे में शॉर्ट में बताऊंगा, वहीं एक के बारे में कंप्लीट डिटेल्स दूंगा। जिस vacancy के बारे में कंप्लीट डिटेल दूंगा वो आई है हाई कोर्ट के डिपार्टमेंट से। यहाँ पर दसवीं पास कोई भी Graduate डिग्री होल्डर अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी मिलती है दसवीं पास को बीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ, वहीं कोई भी Graduate को सैलरी मिलती है चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इस vacancy की कंप्लीट डिटेल्स और आपको बताते हैं कि आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। लेकिन उससे पहले अटेंडेंस लगा दें, वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ facebook पे, व्हाट्सएप पे शेयर कर दें और अगर आप नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों पहली vacancy आई intelligent communication systems India limited के डिपार्टमेंट से। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है जिसमें दो सौ सात एम टी एस के पोस्ट है, यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के पोस्ट आए हुए हैं। यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी गई है दसवीं पास, सिलेक्शन बेस्ड इंटरव्यू पर सीधी भर्ती, कोई exam नहीं होगा। आयु सीमा अठारह से चालीस साल, सैलरी मिलती है सोलह हज़ार नौ सौ बासठ रुपये पर मंथ और इसको अप्लाई करने का डेट है उन्नीस दिसंबर से लेकर आठ जनवरी के बीच में और अप्लाई करने का लिंक यहाँ शो कर रहा है। दोस्तों अगली vacancy आई है बिजली विभाग से। यहाँ पे टोटल vacancy है तीन सौ बाईस। Special technical assistant, executive assistant, office executive and lineman के पोस्ट हैं, जिसके लिए क्वालिफिकेशन मांगी गई है I T I, diploma या फिर कोई भी Graduate अप्लाई कर सकते हैं। Selection based written exam interview पर आयु सीमा अठारह से बत्तीस साल, सैलरी मिलती है बाईस हज़ार छः सौ पाँच रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार तीस रुपये पर मंथ और इसको अप्लाई करने का डेट है उन्नीस दिसंबर से लेकर उन्नीस जनवरी के बीच में। अप्लाई करने का लिंक शो कर रहा है। और दोस्तों आज हम जिस vacancy के बारे में कंप्लीट डिटेल्स के साथ बात करेंगे वो आई है हाई कोर्ट के डिपार्टमेंट में। यहाँ पे टोटल vacancy है तीन सौ इकतालीस। कौन अप्लाई कर सकता है तो ऑल इंडियन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। जॉब टाइप है गवर्नमेंट जॉब, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे नहीं है, ये प्योरली गवर्नमेंट जॉब है। और अगर पोस्ट डिटेल्स की बात करें तो यहाँ पर पहला पोस्ट है एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी का और इसके लिए टोटल vacancy है तेईस, आयु सीमा इक्कीस से पैंतीस साल। इसके लिए क्वालिफिकेशन है कोई भी Graduate अप्लाई कर सकता है। स्टीनोग्राफी आनी चाहिए, hundred words per minute in English में आपकी शॉर्ट हैंड होनी चाहिए and forty words per minute in English में टाइपिंग होनी चाहिए। सैलरी आपको मिलती है इस पोस्ट के लिए नौ हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ। दोस्तों अगला पोस्ट है यहाँ पर असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर का। इसके लिए टोटल vacancy है दो सौ सतहत्तर और इसके लिए आयु सीमा इक्कीस से पैंतीस साल, क्वालिफिकेशन इसके लिए कोई भी Graduate अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। सैलरी मिलती है नौ हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ।
दोस्तों यहाँ पर थर्ड पोस्ट है ड्राइवर का ग्रेड फोर से, इसके लिए टोटल vacancy है इकतालीस, आयु है अठारह से पैंतीस साल, क्वालिफिकेशन है दसवीं पास प्लस ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए पाँच साल का। सैलरी मिलती है पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आज का गिव अवे क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क किस राज्य में है? आपके ऑप्शन हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या फिर जम्मू एंड कश्मीर। अपनी जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें और आप बन सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट विनर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सिलेक्शन बेस्ड है रिटन exam एंड इंटरव्यू पर। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल ओ बी सी के लिए एप्लीकेशन फीस है A P S A R O post के लिए सात सौ पचास रुपये, ड्राइवर पोस्ट के लिए पाँच सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए एप्लीकेशन फीस है A P S A R O post के लिए पाँच सौ रुपये, वहीं ड्राइवर पोस्ट के लिए तीन सौ रुपये। जॉब लोकेशन है उत्तर प्रदेश। अप्लाई करने का डेट है अठारह दिसंबर से लेकर सात जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक। मिसप्रिंट है यहाँ पर और अप्लाई करने का लिंक शो कर रहा है।